Hello एवरीवन। किसी शहर से कुछ दूर एक किसान अपने गांव में रहता था। वैसे तो वो संपन्न था, पर फिर भी वो अपने जीवन से खुश नहीं था। एक दिन उसने निश्चय किया कि वो अपनी सारी जमीन जायदाद बेचकर किसी अच्छी जगह पर जाकर बस जाएगा। अगले ही दिन उसने एक जान पहचान के रियल एस्टेट एजेंट को बुलाया और बोला, भाई देखो ऐसा है, मुझे तो बस किसी तरह से ये जगह छोड़नी है। अब कोई सही प्रॉपर्टी डील हो तो बता दो तो बात बन जाए। उसने एजेंट ने कहा, अच्छा क्यों, क्या दिक्कत हो गई आपको यहां पर? किसान बोला, आओ मेरे साथ आओ, देखो कितनी समस्याएं यहां पे, ये उबड़ खाबड़ रास्ते देखो, ये छोटी सी झील देखो, इसके चक्कर में पूरा घूम कर रास्ता पार करना पड़ता है, इन छोटे छोटे पहाड़ों को देखो, जानवरों को चरना कितना मुश्किल होता है, और ये देखो ये बगीचा, आधा समय तो इसकी सफाई और रख रखाव में ही चला जाता है। अरे करूं तो करूं क्या इस बेकार प्रॉपर्टी का, हैं? एजेंट ने घूम घूम कर इलाके का जायजा लिया और कुछ दिन बाद किसी ग्राहक के साथ आने का वादा किया। इस घटना के एक दो दिन बाद किसान सुबह का अखबार पढ़ रहा था कि कहीं किसी अच्छी प्रॉपर्टी का पता चल जाए जहां वो सब बेच बाच कर जा सके। तभी उसकी नजर एक आकर्षक ऐड पर पड़ी। लें सपनों का घर, एक शांत सुंदर जगह, प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर, सुंदर झील और पहाड़ियों के बीच, शहर की भीड़ भाड़ से उचित दूरी पर बसाएं एक स्वस्थ सुंदर आशियाना। किसान को यह ब्यौरा बहुत पसंद आया। वो बार बार उस ऐड को पढ़ने लगा, पर थोड़ा ध्यान देने पर उसे लगा कि ये तो उसी की प्रॉपर्टी का ऐड है। इस बात की पुष्टि करने के लिए उसने दिए हुए नंबर पर फोन लगाया और सचमुच ये तो उसी की प्रॉपर्टी का ऐड था। तब किसान को एहसास हुआ कि वो वाकई में अपनी मनचाही जगह पर रहता है और ये उसकी गलती थी कि उसने अपनी ही चीजों को हमेशा गलत ढंग से देखा। अब किसान वहीं रहना चाहता था। उसने तुरंत अपने एजेंट को कॉल किया और इस ऐड को हटाने के लिए कहा। Moral of the story, friends, इस किसान की तरह ही कई बार हमें भी अपनी लाइफ से बहुत कंप्लेंट्स होती हैं। लगता है कि हमारा जीवन ही सबसे बेकार है, हमारी नौकरी में ही सबसे ज्यादा प्रेशर है, हमारी पर्सनैलिटी ही सबसे अनअट्रैक्टिव है। पर क्या आपने कभी दूसरों की नज़र से अपनी लाइफ को देखने की कोशिश की है? क्या वाकई आपकी लाइफ इतनी प्रॉब्लमैटिक है या आपने खुद ज़रूरत से ज़्यादा उसे ऐसा बना रखा है? कहीं किसान की तरह आप भी अपने जीवन के सौंदर्य को अनदेखा तो नहीं कर रहे हैं? कहीं आपको भी आपकी खुशियां गिनाने के लिए किसी पेपर एडवर्टीजमेंट की जरूरत तो नहीं? अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ में ज़रूर शेयर करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो करिए और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट करके बताइए कि आपको ये कहानी कैसी लगी। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक नई कहानी के साथ।